तो पहाड़ी इलाकों में जितनी ज्यादा बर्फबारी हो रही है, वहां से ठंडी हवाएं चल रही हैं, उसी का असर ये है कि Delhi-NCR और उत्तर भारत के इलाकों में ठंड बहुत ज्यादा बढ़ गई है। दिल्ली में तो पारा लगातार नीचे गिर रहा है। दिल्ली में ठंड का जायजा लिया हमारे संवाददाता विवेक शर्मा ने, उनकी रिपोर्ट देखिए।
पहाड़ों पर लगातार हो रही बर्फबारी के चलते राजधानी दिल्ली में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है। साथ ही राजधानी में शीतलहर का प्रकोप जारी है, जिसके चलते दिल्ली वासियों को कोहरे से कुछ हद तक निजात मिली है। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले समय में ठंड और बढ़ सकती है, तापमान में गिरावट जो है वो दर्ज की जा सकती है और साथ ही राजधानी दिल्ली में हल्की बूंदाबांदी जो है वो भी हो सकती है। तो साफ है कि जिस तरह से बात की जाए तो राजधानी दिल्ली में लगातार ठंड ने दस्तक दी हुई है।
और इस वक्त दो शहरों का हाल बताने के लिए हमारे संवाददाता हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। जम्मू कश्मीर का हाल महराज हमें बताएंगे, जहां लगातार टेम्परेचर गिर रहा है। तो Delhi-NCR के इलाकों का हाल बताने के लिए श्रद्धा चतुर्वेदी हमारे साथ जुड़ गई हैं। सबसे पहले श्रद्धा के पास चलते हैं। श्रद्धा, हम देख रहे हैं कि ये महीना तो खत्म होने को है, लेकिन ठंड अभी भी अपने शबाब पर है, लगातार पारा लुढ़क रहा है। Delhi-NCR के लिए खास करके मौसम विभाग ने यह अलर्ट भी जारी किया है कि यहाँ ठंड तो बढ़ेगी, लेकिन उससे साथ साथ प्रदूषण का भी खतरा है।
जी बिल्कुल अंजलि, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। देखिए, आपको मैं बताना चाहूँगी कि आज जो दिल्ली का जो टेम्परेचर जो सुबह दर्ज किया गया वो पाँच डिग्री सेल्सियस के आसपास दर्ज किया गया और कल जिस तरीके से मौसम विभाग द्वारा ये कहा गया था कि पहाड़ों पर बर्फबारी होगी और हिमाचल में चूंकि बारिश होगी उसका असर आपको दिल्ली में देखने को मिलेगा और आज उसका असर दिल्ली में देखने को मिल रहा है।
जी
आप मेरे पीछे देखेंगे कि इस वक्त मैं मंडी हाउस पर हूँ, कोहरा है। सुबह चूंकि विजिबिलिटी जो बात की जा रही थी वो सौ थी, अभी दो सौ है। आप देख सकते हैं कि कोहरा, घना कोहरा भी आपको देखने को मिल जाएगा और ठंड बढ़ गई है। और जिस तरीके से मौसम विभाग द्वारा ये कहा जा रहा था कि तेईस से लेकर के छब्बीस जनवरी तक जो ठंड है वो काफ़ी ज़्यादा राजधानी में पड़ने वाली है, ठिठुरन बढ़ने वाली है और उसकी वजह से ये भी कहा जा रहा था कि इसकी एक वजह बारिश होगी, लेकिन इसका परिणाम ये भी दिल्ली वालों को देखने को मिलेगा कि प्रदूषण का जो स्तर है वो हम देख रहे थे बीच में कम हो गया था, फिर बढ़ गया और फिर एक बार बढ़ने को तैयार है।
जी हम्म
देखिए, ये कहा जा रहा था मौसम विभाग और विशेषज्ञों द्वारा कि लॉकडाउन में चूंकि आसमान साफ हो गया था इसकी वजह से ठंड बढ़ेगी, लेकिन अब ये देखा जा रहा है कि जिस तरीके से जिंदगी पटरी पर दौड़ रही है, ठंड बढ़ रही है, प्रदूषण भी बढ़ता जा रहा है, तो दिल्ली वालों के लिए दो समस्याएं हो गई हैं कि ठंड से कैसे निपटा जाए और पॉल्यूशन।
जी जाहिर है श्रद्धा कि अगर प्रदूषण का खतरा बढ़ गया तो दोहरी मार पड़ेगी, ठंड के साथ साथ प्रदूषण की भी। हमारे साथ जुड़े रहिएगा। अब हम महराज का रुख करते हैं। महराज, दिल्ली में पांच डिग्री का टेम्परेचर है और यहाँ हमारी हालत कैसी है ये हम आपको बता नहीं सकते। जम्मू कश्मीर में तो माइनस तक पहुंच जाता है टेम्परेचर, वहां का हाल सोचकर भी हमें हमें डर लगता है। क्या हाल है जम्मू कश्मीर का?
बिल्कुल अंजलि, अगर हम आज की बात करें तो मौसम जो है, मौसम के मिजाज अभी भी सुधरे नहीं है। हालांकि अभी आफ्टर इफेक्ट चल रहा है, यानी Snowfall के बाद जो है आफ्टर इफेक्ट अभी जो है मैदानी क्षेत्रों में देखा जा रहा है, यानी मैदानी क्षेत्रों में ठंडी बहुत ज्यादा है। अभी हम न्यूनतम तापमान की बात करें तो न्यूनतम तापमान श्रीनगर में कल जो है माइनस दो के आसपास जो है दर्ज किया गया, लेकिन आज की बात करें तो मौसम विभाग का साफ कहना है कि ठंड जो है फिर से अपनी चरम सीमा पर पहुंच रही है, यानी आज माइनस चार और पाँच के बीच में तापमान जो है दर्ज किया जा रहा है।
जी
और कुल मिलाकर देखें तो जो आफ्टर इफेक्ट जो कह सकते हैं कि बर्फबारी के बाद जो है ठंडी हवाओं का प्रकोप मैदानी इलाकों की ओर रहता है, वही देखा जा रहा है। और उसी के चलते जो है मौसम विभाग का भी साफ कहना है कि इकतीस जनवरी तक जो है बिल्कुल जो कह सकते हैं कि ठंड का प्रकोप जो है वो बढ़ रहे बढ़ता जाएगा। और लेकिन इसमें कोई भी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस चूंकि नजर नहीं आ रही है, उसके चलते कह सकते हैं कि मौसम में जो कश्मीर है और कश्मीर के वासियों को और ठंडी झेलनी पड़ सकती है। जी।
ठीक है महराज, शुक्रिया आपका पूरी अपडेट देने के लिए और श्रद्धा आपका भी धन्यवाद पूरी जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।